Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के, बताइए, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? Am I audible? तो ठीक है भाई, शुरुआत करते हैं आज के session की। आप सभी जानते हैं स्टूडेंट्स, आज अनअकैडमी इंडिया में upsc cse की तैयारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। अगर आप अनअकैडमी को सब्सक्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। भूगोल लक्ष्य 2023 की ये सीरीज है और geomorphology हमारा चल रहा है, geomorphology, ओके। और हमेशा की तरह मैं आपको यही बोलता हूं, दो चीज करते रहना, नोट्स खुद का बनाना है ना, खुद का बनाना, क्योंकि ये लड़ाई आपकी है, नोट्स आपका होगा, मेहनत आपकी होगी, हार्डवर्क आपकी होगी, तभी upsc क्रैक होगा भाई, याद रखना। सोचोगे कि दूसरे का नोट्स पढ़ के कोई आईएएस बन जाएगा तो जितने भी टॉपर्स है उनके घर में उनके जितने भी भाई बहन होंगे, है ना, तो किसी का ऑल इंडिया रैंक 10 आया, किसी का 2 आया, किसी का 1 आया, अपने छोटे भाई बहन रिश्तेदारों को अपने को नोट्स दे देगा। अगर नोट्स से किसी दूसरे के नोट्स से कोई आईएएस बनता तो आपको तो आईएएस बनने का कभी मौका ही नहीं मिलता। समझ जाना इस बात को, खुद का नोट्स, खुद की मेहनत, खुद का हार्डवर्क ही पे करेगा। और रेगुलर रिवीजन कर लेना, ये रिवीजन रेगुलर कर लेना, इतना ही काफी है, बाकी के लिए मैं हूं। ओके, तो मेरा नाम है Naveen Tanwar, 8 year teaching experience है, 6 टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का Editor रहा हूं, Geography से मास्टर्स, यूजीसी नेट, जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं, online teaching experience more than 3000 hours है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Unacademy underscore Naveen Tanwar, इसको ज्वाइन कर लेना। मेरे सभी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना है, एडमिशन लेना है, उससे पहले मुझसे कोई बात करनी है, ये यहाँ पे आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। और आपके पास जो अनअकैडमी की ऐप है उसमें कम्युनिटी फीचर्स है जिसमें आप मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हो। ये upsc प्रीलिम्स 2023 अभी लगभग 6 महीने बचे हैं। ओके, तो, तो एक रिवीजन बैच लॉन्च कर रहा है अनअकैडमी, जिसमें मात्र 300 घंटे में आपका पूरा सिलेबस का रिवीजन हो जाएगा। ये बैच शुरू हो रहा है 1 दिसंबर से, तो 1 दिसंबर से रफ्तार, बाइलिंगुअल और एक्सेलरेट बैच है, ये आपका इंग्लिश में लॉन्च हो रहा है। तो मात्र 6 महीने के अंदर आपके पूरे upsc प्रीलिम्स की तैयारी करा दी जाएगी। तो उसके लिए आपने नवीन वन रेफरल कोड इस्तेमाल करके अनअकैडमी को सब्सक्राइब कर सकते हो। देखो, तो रफ्तार बैच है 2023, ये बाइलिंगुअल है, 1 दिसंबर से शुरू होगा। और एक्सेलरेट बैच है, ये ये भी 1 दिसंबर से, ये इंग्लिश में होगा। और ये 6 महीने का जो बैच है उसके लिए अनअकैडमी आपके लिए स्पेशल ऑफर लेके आया है कि 1 दिसंबर से जो ये बैच शुरू हो रहा है, तो जो 6 महीने की प्लस जीएस की फीस है 40,490, वो आपको मात्र 25,000 रुपए में। उसके बाद अगर आप मेरा रेफरल कोड नवीन वन यूज करोगे तो 10% एडिशनल डिस्काउंट। तो आपको अगर अपना प्रीलिम्स इंश्योर करना है तो मात्र 6 महीने में आप इस बैच को ज्वाइन करके यहां से अपने पूरे सिलेबस का रिवीजन कर सकते हो। और उसके साथ ही कॉन्स्टिट्यूशन डे के अवसर पर अनअकैडमी आपके सामने एक और जबरदस्त ऑफर लेके आया है। आ, पूरा आप ये देख सकते हैं, 12 महीने का प्लस कॉम्बो जो 70,000 का है वो 52,999। ऊपर से अगर आप मेरा रेफरल कोड नवीन वन लगाओगे इसमें 10% डिस्काउंट और मिल जाएगा। सेम आइकॉनिक ये प्लस कॉम्बो है, ये प्लस जीएस है, आप इसको देख सकते हैं। 58,000 वाला 46,000 में पड़ेगा। ऊपर से अगर मेरा रेफरल कोड लगाओगे इसमें 10% डिस्काउंट और मिलेगा। तो चाहे प्लस कॉम्बो लो चाहे प्लस जीएस लो, एक शानदार ऑफर है ये आपको मिलेगा। जो बच्चा एक बार के में फीस नहीं दे सकता वो ईएमआई में चुका सकता है। तो शुरुआत करते हैं आज के session की। क्या हाल चाल है बताओ, मौज मस्ती। एक बच्चा कह रहा है सर इतना पैसा नहीं है। अरे भाई हिम्मत तो है ना, तभी तो यूट्यूब पे भी पढ़ाने आते हैं ना हम आपको। ओके, तो थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा लग सकता है लेकिन हिम्मत है, पढ़ते रहो, रास्ता मिलेगा। तो हमने जीवन की उत्पत्ति देख ली बेटा। आज की क्लास में कुछ विशेष आपको और देखने को मिलेगा। हमने देखा लाइफ, ओरिजिन ऑफ अर्थ देखा, उसके बाद हमने देखा कि लाइफ आई, लाइफ आने के बाद हमने बहुत सारे युग देखे, प्री कैम्ब्रियन देखा, प्रोटेरोजोइक देखा, उसके बाद आप, आप प्रोटेरोजोइक में भी फिर हमने बहुत सारा अंदर स्टडी किया। ओके, पैलियोजोइक हो गया, मेसोजोइक हो गया, सेनोजोइक हो गया, सबके अंदर हम पढ़ रहे हैं, लाइफ को स्टडी कर रहे हैं। लेकिन इस पृथ्वी का जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल है, अगर हम पृथ्वी की आयु जब से ये अब तक को हम स्टडी करें ना बेटा, ऐसे बहुत सारे दौर भी आए हैं कि जब पृथ्वी पर से बहुत सारी प्रजातियां विलुप्त हुई है, विलुप्त हुई है प्रजातियां, यस, बड़े स्तर पर प्रजातियां विलुप्त भी हुई है। एक्सटिंक्शन, जिसको हम बोलते हैं मास एक्सटिंक्शन, ठीक है, यानी कि वृहद पैमाने पर, वृहद पैमाने पर, पैमाने पर प्रजातियां विलुप्त भी हुई है, प्रजातियां विलुप्त भी हुई है।
तो पहले एक बार हम, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं, हमने पढ़ा Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous, Permian. आज हम ट्रियासिक, जुरासिक, क्रेटेशियस पढ़ेंगे, फिर पैलियोसीन, इयोसीन, ओलिगोसीन, मायोसीन और प्लायोसीन पढ़ेंगे और प्लीस्टोसीन और होलोसीन पढ़ेंगे। इस पूरे दौर में हमने देखा लाइफ का ओरिजिन भी देखे, देख रहे हैं, लाइफ कैसे आई अर्थ पे। अभी इसी दौर में जब ये पूरा दौर चल रहा है बेटा, इसी दौर में ऐसी भी घटनाएं हुई है कि बड़े स्तर पर प्रजातियां पृथ्वी पर से विलुप्त हुई है। तो पहले हम इस पूरी जर्नी को देख लेते हैं, यहां तक की कहानी हमने कर ली थी, आज ये कहानी करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे मास एक्सटिंक्शन। और यूपीएससी लगातार क्वेश्चन पूछ रहा है मास एक्सटिंक्शन पर। तो फटाफट session को लाइक और शेयर कर दीजिए, आगे बढ़ते हैं। तो ये कैम्ब्रियन, ऑर्डोविशियन, सिलूरियन, डेवोनियन और ये कार्बोनिफेरस और पार्मियन, ये सारी कहानी हमारी हो चुकी है। कहानी इससे आगे की है। कुछ बच्चों का मैंने कमेंट देखे थे, कुछ बच्चों को माउंटेन बिल्डिंग पर लेकर थोड़ा सा माउंटेन बिल्डिंग के जो फेज है, बिल्डिंग फेज है, उसको लेके थोड़े से डाउट है। बस मैं कहूंगा दो तीन session और वेट करो, उस पर मैं आपको प्रॉपर माउंटेन बिल्डिंग कैसे पृथ्वी पर पर्वतों की उत्पत्ति हुई, निर्माण हुआ, वो मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर करूंगा। प्रॉपर एक लेक्चर लगेगा उस पर डेढ़ घंटे का, इसलिए थोड़ा सा पेशेंस रखो। अभी तो बस आप इतना ही याद रखो, प्री कैम्ब्रियन, ओके, कैलेडोनियन, हर्सिनियन और जो आपका अल्पाइन वाला था, ठीक है। तो मेसोजोइक पे आगे हम ट्रियासिक, जुरासिक और क्रिटेशियस इसकी बात करेंगे। ट्रियासिक में क्या हुआ? तो ट्रियासिक में क्या हुआ? तो बड़े बड़े रेंगने वाले जीवों का विकास हुआ, रेंगने वाले जीवों का काल कहा जाता है इसको। बहुत सारे रेंगने वाले जीव हुए, तैरने वाले लॉबस्टर जो केकड़ा समूह के प्राणी है, स्तनधारी जो मैमल्स है वो भी आ, आने लगे, मांसाहारी मत्स्य तुल्य रेप्टाइल्स भी आए और रेप्टाइल्स में भी स्तनधारी आ गए, प्रोटीथीरिया, इन सब की उत्पत्ति हुई। मतलब आप इसको सिर्फ मोटा मोटा याद ये रखते चलो कि कैसे धीरे धीरे आपकी बायोडाइवर्सिटी अर्थ पे बढ़ती जा रही है, तरह तरह के जीव पैदा हो रहे हैं, यानी कि आपका पृथ्वी का जो क्लाइमेट है वो उस प्रकार का तैयार होता जा रहा है कि वो ज्यादा से ज्यादा बायोडाइवर्सिटी को सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। तो फिर आया जुरासिक, आप जानते हो जुरासिक डायनासोर्स आपके यहां पे मिलते हैं। तो मगरमच्छ के समान मुंह और मछली के समान धड़ वाले जीवों का काल है ये। तो डायनासोर रेप्टाइल का विस्तार, लॉबस्टर और जो पहले जो लॉबस्टर आ चुके थे उनकी संख्या बढ़ गई। अब एक दिन एक बच्चे ने पूछा था, सर ये ये कैसे, ये प्रजातियां विलुप्त क्यों हो रही है? मतलब डायनासोर कभी था अभी नहीं है, तो क्या क्या कारण है?
क्या कारण है, इस पे भी हम चर्चा करेंगे। ऑल्दो इस बार का जो Environment and Ecology का पूरा session होगा उसमें हम इन सारी चीजों को डिटेल से पढ़ेंगे, लेकिन आज भी मैं आपको एक इंसाइट जरूर दूंगा इस पे। जलचर, जल में रहने वाले, है ना, स्थलचर, नभचर, तीनों आ गए, समुद्र में, स्थल पे और आसमान में रहने वाले, यानी कि जो उड़ने वाले पक्षी है। आपके जुरा माउंटेन्स का यूरोप में उनका निर्माण हुआ। पुष्प युक्त वनस्पतियां, है ना, फ्लावर, है ना, पुष्पा समझ, है ना, सुनकर फ्लावर समझे क्या, तो ये नहीं कि ये फ्लावर वाली वेजिटेशन इस युग से आना शुरू हुई, याद है ना, ठीक है, ओके, वेल डन, ठीक है। तो फ्लावर वाली वेजिटेशन का युग यही है। उसके साथ क्रिटेशियस युग आया, वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा, वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है ये क्रिटेशियस। तो उड़ने वाले सरीसृप, है ना, उड़ने वाले सरीसृप से लेके प्रथम पक्षी आर्कियोप्टेरिक्स की उत्पत्ति इसी युग में हुई। आपको अगर अवतार मूवी याद हो, अवतार मूवी बेटा याद है ना, अवतार, तो उस अवतार मूवी में आपको कुछ उड़ने वाले सरीसृप देखने को मिल रहे थे। तो पृथ्वी का जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल है उसमें जो बहुत सारी तरह की स्टडीज की गई है, तो आप देख रहे हो बेटा अलग अलग युग में अलग अलग तरह के जीव थे। हो सकता है आने वाले 10, 20, 50 लाख साल या 1 लाख या 1 करोड़ साल तक हम इंसान और आज जो हमें दिखाई दे रहे हैं जैसे जीव वो नजर आए, लेकिन उसके बाद जब एक नया दौर शुरू होगा तो हो सकता है वो जीव बिल्कुल अलग हो। तब कोई आज से 1 करोड़ साल बाद, 50 लाख साल बाद हमें पढ़ रहा होगा, आज जैसे हम इनको पढ़ रहे हैं। तो एक लंबा इतिहास है। आवर्त बीजी पौधों का विकास हुआ, बड़े-बड़े कछुओं का उद्भव इस टाइम पे हुआ। लेकिन एक चीज देखो बेटा, कुछ जीव ऐसे हैं, बहुत सारे जीव ऐसे हैं जैसे रेप्टाइल्स है, रेप्टाइल्स जिनको सरीसृप बोल रहे हैं बेटा, उनका अस्तित्व मानव के अस्तित्व से बहुत पुराना है। ये मान के वो एंसेस्टर्स है पृथ्वी पर हम लोगों से बहुत पुराने हैं वो रेप्टाइल्स, करोड़ों साल से रह रहे हैं। हम तो अभी आए हैं नए नए, ठीक, 10-20 हजार साल पहले, लेकिन आने के बाद हमने बड़ा खेल खेल दिया इस अर्थ के ऊपर।
मैग्नेलिया जैसे शीतोष्ण पतझड़ वन के वृक्ष इसी टाइम पे डेवलप हुए। अलास्का, कनाडा, मैक्सिको, ब्रिटेन के जो डोबर क्षेत्र में, ऑस्ट्रेलिया में खड़िया मिट्टी का जमाव देखने को मिला। रॉकी और एंडीज पर्वतों की उत्पत्ति शुरू हो गई थी इसी युग में, शुरू हो चुकी थी। और भारत में दक्कन ट्रैप व काली मिट्टी का निर्माण इसी टाइम पे हुआ, इसी टाइम पे हुआ। देखो, आप में से जिस भी बच्चे को, जिसके भी पास अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन है, कॉम्बो वाला, कॉम्बो वाला, कॉम्बो वाला सब्सक्रिप्शन है जिस बच्चे के पास कॉम्बो, उसको मैं एक सजेशन दे रहा हूं, या तो कॉम्बो सब्सक्रिप्शन हो या जिसके पास सिर्फ ऑप्शनल का है। अगर आपको पूरा जानना है ना बेटा, भारत, भारत को पूरा जानना है कि भारत बिल्कुल कहां से शुरुआत हुआ और आज तक हम आज जिस पोजीशन में इंडिया है, कितने दौर गए, ये ये अरावली, विंध्यन, सतपुड़ा, नॉर्थ ईस्ट है ना, डेक्कन प्लेट्यू कब बने, कैसे बने, उनके पीछे कौन-कौन सी जो पृथ्वी के अंदर की शक्तियां काम कर रही थी। अगर किसी भी बच्चे को जानना है तो Geography ऑप्शनल का जो मेरा सेकंड पेपर है, Geography ऑप्शनल सेकंड पेपर, उसके मेरे शुरुआत के 8 से 10 लेक्चर, सात, आठ से 10 नहीं लगेंगे, मुश्किल से आपके शुरुआत के 5 से 6 चैप्टर देख लेना, यानी कि लेक्चर नंबर 1 से लेके लेक्चर नंबर 5 और 6 तक देख लेना, आपको पूरी कहानी समझ में आ जाएगी। बड़ी तसल्ली से समझाई है मैंने, ओके, क्योंकि जीएस में अपने वो ज्यादा काम की नहीं है, लेकिन कई बार बच्चों का जानने का मन करता है, तो आप इधर जाके उसको Geography ऑप्शनल पेपर 2 है बेटा, वहां पे उस पूरी कहानी को जान सकते हो आप। तो भारत में जो दक्कन ट्रैप है और काली मिट्टी का निर्माण वो इसी टाइम पे हुआ था। किस पे बेटा? बड़ा बड़ा लिख लेना इसको, इंपॉर्टेंट, क्रिटेशियस युग, क्रिटेशियस, ओके। तो आगे चलते हैं, फिर आया हमारा मेसोजोइक, तो हो गया बेटा, सेनोजोइक आया, और सेनोजोइक में मैंने आपको बताए थे दो थे, सेनोजोइक में हमारे दो थे, एक है, एक है हमारा टर्शियरी और एक है हमारा क्वाटरनरी। क्वाटरनरी इन सबको देखेंगे तो पहले हम बात करेंगे टर्शियरी की। टर्शियरी की आप में से शायद कुछ बच्चे भूल गए होंगे, मैं वापस से दिखा देता हूं। ये देखो, ये आ गया बेटा, सेनोजोइक है, सेनोजोइक के अंदर दो है, एक है टर्शरी, एक है क्वाटरनरी। तो अभी हम इस टर्शरी को पढ़ेंगे। टर्शरी के अंदर वैसे दो पार्ट है इसके, नियोजीन, पैलियोसीन, चाहे इसको आप याद रखो या ना रखो, ये वाला याद रखना जरूरी है। Paleocene, Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene, ये सब पढ़ने वाले हैं अभी हम। तो सेनोजोइक के अंदर अभी हम पढ़ेंगे टर्शरी, और जैसे ही टर्शरी समाप्त होगा फिर हम पढ़ेंगे क्वाटरनरी। तो चलिए शुरू करते हैं इससे आगे की कहानी।
तो ये देखिए इसके अंदर मैंने आपको बताया था वो कोड था हमारा P E O M P, Paleocene, ये रहा, सॉरी ऊपर है, ऊपर की ओर है, पैलियोसीन, इयोसीन, ओलिगोसीन, मायोसीन और प्लायोसीन, P E O M P. तो पहले देखते हैं पैलियोसीन में क्या हुआ है। तो पैलियोसीन की देखते हैं। तो पहला तो इन्होंने ये बोला जितने भी हमारे जो आज यंग फॉल्डेड माउंटेन है, जिसको आप वलित पर्वत बोल रहे हो आज, वो इसी टाइम पे मतलब टर्शरी युग में ही निर्मित हुए हैं। चाहे हमारा हिमालय हो, चाहे यूरोप के आल्प्स हो, तो सभी मोड़दार पर्वतों की उत्पत्ति आल्प्स हुए, हिमालय हुए, रॉकीज, एंडीज, वो इसी काल में हुई। तो इसको टोटल हमने पांच हिस्सों में बांटा है, पैलियोसीन, इयोसीन, ओलिगोसीन, मायोसीन और प्लायोसीन। तो बात करते हैं पहले पैलियोसीन में क्या हुआ। तो अल्पाइन माउंटेन्स आपके जो है ये हुआ। उसके साथ कहते हैं कि डायनासोर, ऐसा नहीं कि जुरासिक के बाद भी डायनासोर सरवाइव किए, लेकिन इस टाइम तक आते आते डायनासोर लगभग समाप्त हो गए थे। डायनासोर इस काल तक आते आते समाप्त हो चुके थे। समाप्त क्यों हुए, वो एक्सटिंक्शन क्यों हुआ, उस पे भी आज की क्लास में बात करेंगे, थोड़ा पेशेंस रखना। स्थल पर यानी कि जो स्थल मंडल है उस पर मैमल्स का विस्तार हुआ और सर्वप्रथम स्तनपायी जीव और पुच्छ विहीन बंदरों, एप जिसको आप बोलते हो, ये एंसेस्टर्स बोलते हैं जिनको हम, हमारे एंसेस्टर्स मनुष्य के। तो यहां पे आपको ये देखने शुरू हुए। आपने बहुत सारी हॉलीवुड मूवी देखी होगी, एप करके, एप की सीरीज आई थी, है ना, एप शायद वन टू ऐसे कुछ एक दो सीरीज आई है, एक दो मूवी मेरी भी देखी हुई है। तो वो इसी टाइम पे थे बेटा, वो यहां पे आना उनका, ये आ गए थे यहां पे एप। चलो, तो तरह तरह के जीव है, बात करते हैं। अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है बेटा, एक एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, समझो इसको। मैंने आपको क्या बोला, बताया था आपको लास्ट क्लास में कि कभी ऐसा था कि ये सारे महाद्वीप एक साथ थे, जिसको हमने सुपर कॉन्टिनेंट पेंजिया बोला था। उसको चारों तरफ से एक सागर घेरे हुए था, जिसको हमने बोला था पेंथालसा। वो पृथ्वी के अंदर भूगर्भिक रूप से आंतरिक भाग में बहुत सारी हलचलें हुई, वो आने वाली क्लासेस में देखेंगे कैसे होती है हलचलें, क्यों होती है, जिससे वो पेंजिया टूटने लगा। दो हिस्सों में टूट गया था पेंजिया। पेंजिया का जो नॉर्थ वाला पार्ट था उसको हमने क्या बोला, लॉरेंशिया, अंगारा लैंड, और पेंजिया का दक्षिण वाला भाग था गोंडवाना लैंड। बीच में एक बड़ा सागर था जिसको हमने टेथिस सी बोला था। तो जब ये सुपर कॉन्टिनेंट था, सुपर कॉन्टिनेंट था, या जब वो अंगारा लैंड या गोंडवाना लैंड था, तो एक साथ बहुत सारे महाद्वीप आपस में ही जुड़े हुए थे। तो बेटा उस टाइम पे क्या करते थे, बहुत सारे जीव स्थल पर एक जगह से दूसरी जगह खूब लंबी लंबी यात्राएं तय करते थे। तो, तो ये जब एक साथ जुड़े हुए थे, है ना, ये, ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से से जुड़ा हुआ था, तो आपस में इजीली नॉर्थ अमेरिका और इधर यूरोप के बीच में बहुत सारे जीव ऐसे ही यात्रा कर लेते थे, है ना। ये जो हिस्से सब जुड़े हुए थे, ये, ये इससे जुड़ा हुआ था, आपस में खूब यात्रा करते थे। लेकिन जैसे पेंजिया और, अ, सुपर कॉन्टिनेंट का या अंगारा लैंड गोंडवाना लैंड का विभाजन होना शुरू हुआ, तो बीच में ये महासागरीय जल आ गया, तो ये बैरियर की तरह काम किया। ओके, तो इसने यही बोला कि पहले ऐसा हुआ है कि बहुत सारे जीव ऐसे ही अफ्रीका से दक्षिण अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका से यूरोप, एशिया से अमेरिका, ऐसे ही पैदल पैदल चल के क्रॉस कर लेते थे। ओके, आई आपको ये बात समझ में? फिर, फिर बैरियर बनने लगे, जल ने बैरियर क्रिएट किया, टेथिस सी अपने आप में एक बैरियर की तरह काम किया, जिसने इन, इन प्रजातियों के या इन जीवों के मूवमेंट को बाधित किया है। तो टेथिस सी ने यहां पे साफ-साफ लिखा भी है, सीवेज, यहां पे जैसे टेथिस दिखा रखा है, seaways marine migration routes and barrier to terrestrial migration, ये लो। फिर कभी ऐसा होगा ये कॉन्टिनेंट्स वापस से आपस में आके जुड़ सकते हैं, फिर से सुपर कॉन्टिनेंट बढ़ सकता है, सारे महाद्वीप, लेकिन ये इतनी जल्दी नहीं होने वाला, करोड़ों साल लगेंगे। ओके, हाँ, तब तक आप आईएएस वाईएस बन के कलेक्टरी करके रिटायर हो चुके होंगे। फिर आया इओसीन। इओसीन, हाँ, बच्चे एकदम से सोचने लगते हैं हमारा क्या होगा सर, आपका तो अभी जो है वही होगा, आप कलेक्टर बनोगे, एसपी बनोगे, आईएएस आईपीएस बनोगे। तो इओसीन, इओसीन काल आया, तो इस काल में स्थल पर रेंगने वाले जीव प्राय विलुप्त हो गए। उसके बाद वृहद हिमालय का निर्माण प्रारंभ हुआ, आपका ग्रेट हिमालय, जैसे आप पूरा हिमालय है ना बेटा, ग्रेट हिमालय, मिडिल हिमालय और फिर जो आपका शिवालिक है, एक साथ नहीं बने, ये अलग-अलग टाइम पे बने। तो कह रहा है जो ग्रेट हिमालय है, ग्रेट हिमालय वो इसी टाइम पे बना है।
इसी समय पर हिंद महासागर और अटलांटिक ओशन का भी विकास हुआ, प्रॉपर डेवलप जिस फॉर्म में आज है ये डेवलप होना शुरू हो गए। और जो प्राचीन जो आपके बंदर है या गिबॉन है वो म्यांमार में उत्पन्न हुए। हाथी, घोड़ा, गेंडा और जो आपके सुअर के पूर्वजों का आविर्भाव इसी काल में हुआ। ये सब जब आपका ग्रेट हिमालय बन रहा था, इयोसीन। तो कई बार आपसे पूछ लेता है कि हिमालय की उत्पत्ति कब से कब तक हुई, तो हिमालय बेसिकली टर्शरी युगीन पर्वत है और यहां से इयोसीन से लेके यहां पे मायोसीन और प्लायोसीन के बीच तक इतने लंबे पीरियड तक आपका हिमालय डेवलप होता रहा। यस, जो आज हिमालय है। चलो फिर आया ओलिगोसीन। ओलिगोसीन ये देखो, बिल्ली, कुत्ता, भालू आदि की उत्पत्ति हुई, यानी कि जो डॉग है, जो डॉग है वो आ चुका था, बिल्ली, कुत्ता, भालू सब आ गए। पूंछ विहीन बंदर जिसे मानव का पूर्वज कहा जाता है वो भी थे इस टाइम पे। वृहद हिमालय बनता रहा। आल्प्स पर्वत का निर्माण भी इसी काल में प्रारंभ हो चुका था। तो चल रहा है बेटा, ऐसा नहीं है कि कोई माउंटेन ऐसा, भाई ये कोई घर थोड़ा ही ना है, मिस्त्री आए पचास मिस्त्री और फटाफट मकान बना के तैयार कर दिया तीन महीने में। पृथ्वी की शक्तियां काम कर रही है और वो लाखों करोड़ों साल लेती है किसी भी आकृति को बनाने में। तो वो चल रहा है, वो प्रोसेस पैरेलल चल रहा है। तो ओलिगोसीन काल हो गया, फिर आया मायोसीन। तो जो पेंगुइन्स है, पेंगुइन्स, उनका आविर्भाव हुआ अंटार्कटिका में। बड़े आकार की शार्क मछली, ओके, पूंछ विहीन बंदर मिले यहाँ पे आपको। जल पक्षी हंस आ गया, बत्तख आदि इस टाइम पे आ गए, हाथी आ गए। मध्य और लघु हिमालय की उत्पत्ति इस टाइम पे चल रही थी, Miocene. Okay, different different type के जीव आते जा रहे हैं। फिर आया प्लायोसीन काल। प्लायोसीन तो वर्तमान महासागर जो आज आपके पांच महासागर और सात महाद्वीप है, इस टाइम तक आके बन चुके थे। वैज्ञानिकों का कहना है कि इस टाइम तक, किस टाइम तक, प्लायोसीन तक, प्लायोसीन तक आपके महाद्वीपों का और महासागर अपने वर्तमान फॉर्म में आ चुके थे। North America, South America, Europe, Africa, Asia, Australia और अंटार्कटिका। ओके, ब्लैक सी, उत्तर सागर, कैस्पियन सागर, टेथिस भूसन्नति में अवसादों के जमाव से उत्तर भारत का विशाल मैदान इस टाइम पे बन चुका। ओके, बड़े बड़े मैमल्स आ गए, जो बड़े बड़े मैमल्स थे उनकी संख्या में ह्रास हुआ, शार्क का विनाश हो गया। आधुनिक स्तनपाइयों का जो मॉडर्न आज के टाइम के जो मैमल्स है, वो देखने को मिले। शिवालिक की उत्पत्ति इस टाइम पे हुई और मानव की उत्पत्ति, ये देखो बेटा मानव यहां पे आया है, मानव इस टाइम पे आना शुरू हुआ है। आज का जो आधुनिक मानव है, मतलब आपके और हमारे जो पूर्वज है, इस टाइम पे है, ठीक, प्लायोसीन। चलो तो फिर आया क्वाटरनरी। क्वाटरनरी पे हम दो पढ़ेंगे, एक प्लीस्टोसीन पढ़ेंगे और एक होलोसीन पढ़ेंगे। तो आप देख सकते हैं प्लीस्टोसीन लगभग आज से 1.89 लाख वर्ष पूर्व, और जो अभी जो अभी चल रहा है वो अभी कंटिन्यू है। हम किस हम किस युग में, हम किस पीरियड में चल रहे हैं, होलोसीन। तो ये आज और आप, जिसमें मैं आज पढ़ा रहा हूं और आप पढ़ रहे हो, पृथ्वी के भूवैज्ञानिक इतिहास का जो काल है उसमें हम इसको बोल रहे हैं होलोसीन, ठीक है, होलोसीन। तो एक एक करके जानते हैं। तो क्वाटरनरी, क्वाटरनरी के दो भाग है, एक है प्लीस्टोसीन और एक है होलोसीन। ऐसा लग रहा है जैसे पीएच वैल्यू है, ठीक है, प्लीस्टोसीन और होलोसीन। अब इस प्लीस्टोसीन को देखते हैं। आइस एज आपने नाम सुना होगा, आइस एज एक ऐसा दौर जिसमें पृथ्वी के बड़े हिस्से में आपका आइस ही आइस आ गया था। तो यूरोप में चार आइस एज देखने को मिले। जो आपका यूरोप है उसके अंदर फोर आइस एज आए, जिनका नाम है गुंज, मिंडल, रेस, वॉर्म। ओके, पृथ्वी पर उड़ने वाले पक्षियों का आविर्भाव, हिम चादर पिघलने लगी, स्कैंडिनेवियन क्षेत्र की ऊंचाई में वृद्धि हुई, मानव और अन्य स्तनपायी जीव वर्तमान रूप में इसी काल में देखने को मिलते हैं। हम जिस वर्तमान फॉर्म में है वो इसी काल में है। प्लीस्टोसीन में क्या रहा, चार हिमयुग आए बेटा यूरोप के अंदर। तो यूपीएससी आपसे पूछ सकता है गुंज, मिंडल, रेस, वोर्म ये क्या बला है, तो ये आइस एज है। ओके, वेल डन। फिर आया होलोसीन। होलोसीन जिसमें आज हम चल रहे हैं, तापमान में वृद्धि हुई, स्थलाकृतियां वर्तमान के समान, आज जो हमारे landforms है, सागरीय जीवों को भी वर्तमान अवस्था प्राप्त हुई और स्थलीय भाग पर मनुष्य ने कृषि और पशुपालन करना आरंभ कर दिया। लगभग दस हजार साल पुरानी बात है, लगभग दस हजार साल पुरानी है ना, लगभग।
तो आज हमने जो मॉडर्न एग्रीकल्चर, आधुनिक कृषि, अब बेटा सुन लो, यहीं से एक नई समस्या पैदा हो गई है ना। मनुष्य पृथ्वी पर आ गया और अभी तक जितने भी जीव थे पृथ्वी पर सबसे ज्यादा बौद्धिक रूप से सक्षम प्राणी है मनुष्य। अब इस मनुष्य ने अपने आप को, आप जान रहे हो आज जो हमारी पॉपुलेशन है पूरी दुनिया की, ओके, अभी लेटेस्ट आप बताइए वो, वो आंकड़ा पार कर चुकी है, ठीक है, अभी इन दिनों समाचारों में चर्चा में भी रहा था। तो ये जब से ये मनुष्य आया, अब मनुष्य को क्या चाहिए बेटा? हमें चाहिए जमीन, ओके, हमें बनाने हैं घर, हमें करनी है इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, तो हम ज्यादा से ज्यादा एरिया को ऑक्यूपाई करना शुरू कर दिया। और ऑक्यूपाई, अब अर्थ का एरिया तो बेटा लिमिटेड है, एक काफी बड़े हिस्से पे समुद्री जल है जहां पे आपकी और हमारा सर्वाइवल, उधर हम रह नहीं सकते जाके, तो जितना बचा स्थलीय भाग बचा, और स्थलीय भाग पर हम मनुष्यों के साथ साथ बाकी सब प्राणी भी है, है या नहीं भाई? अभी भी तो बहुत सारे आपके वनस्पति जगत है, जंतु जीव है बहुत सारे, वो भी रह रहे हैं, जंतु जगत, वनस्पति जगत। अब लिमिटेड एरिया के ऊपर हमारा कंपटीशन होना शुरू हो गया। हम ज्यादा मानसिक रूप से सक्षम हैं, हमने टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट किया, हमने बहुत सारा डेवलपमेंट किया, और हम बाकी सब जीवों पे अपना प्रभुत्व स्थापित करना हमने कायम कर दिया। हमारी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, हमें ज्यादा क्षेत्र की रिक्वायरमेंट है, तो हम जंगलों को काटना शुरू कर रहे हैं। अब, अब जंगलों को काटोगे तो जंगल के अंदर के जो जीव है वो किधर जाएंगे, किधर जाएंगे भाई? हमने अपने घरों पे फिफ्थ फ्लोर थोड़ा ही ना बना दिया कि ये लो भाई ये जंगल काटा था, हमने इधर घर बनाया, हमने इंडस्ट्री बनाई, ये पांचवा फ्लोर, पांचवा माला दे दिया, उस पे चार हाथी, पांच बंदर, सौ शेर रह लेंगे, ऐसे तो नहीं होगा। तो अब शुरू होना, एक्सटिंक्शन होना शुरू हो जाएगा। यस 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 यस, आ जाइए। तो अब शुरू हो गया एक्सटिंक्शन, मास एक्सटिंक्शन या बायोटिक क्राइसिस ऑन अर्थ। ये लीजिए, तो बड़े पैमाने पर व्हाट इज दिस बेटा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए, वेरी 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 इंपॉर्टेंट।
मास एक्सटिंक्शन यानी कि बड़े पैमाने पर विलुप्त होना। कौन हो रहा है बड़े पैमाने पर विलुप्त? बहुत सारे जीव। बायोटिक क्राइसिस है बेसिकली आपका मास एक्सटिंक्शन। तो मास एक्सटिंक्शन क्या होता है इसको समझो बेटा। हम कब बोलेंगे कि मास एक्सटिंक्शन हुआ है? कहते हैं मास एक्सटिंक्शन से तात्पर्य विलुप्त होने की डिग्री में वृद्धि, मतलब जिस, जिस गति से आप विलुप्त हो रहे हो उसकी डिग्री बढ़ गई। यानी कि कब किसी चीज को हम मास एक्सटिंक्शन बोलेंगे? कहता है पृथ्वी का जो जियोलॉजिकल टाइम स्केल है, है ना, भूगर्भिक रूप से कम समय में, कम समय के अंदर जब अपनी प्रजातियों के तीन चौथाई से ज्यादा हिस्से को अर्थ खो देती है, 75%, 3/4 इस हिस्से से अधिक हिस्से को पृथ्वी खोने लगती है, उसको हम बोलते हैं मास एक्सटिंक्शन। और पृथ्वी पर अभी ऐसे पाँच एक्सटिंक्शन हो चुके हैं, पाँच एक्सटिंक्शन हो चुके हैं, पाँच बेटा, वन टू थ्री फोर फाइव, ये हो चुके हैं, ये तो कंप्लीट हो चुके हैं, ये कंप्लीट है। और छठा चल रहा है, सिक्स्थ ऑन गोइंग है, ऑन गोइंग, सिक्स्थ है ऑन गोइंग। तो आपके मन में आया होगा चलो सर जो छठा ऑन गोइंग है हम समझ गए, इतने हम समझदार है, upsc के एस्पायरेंट है, हम इंसानों की वजह से हो रहा होगा। ये पहले वाले पाँच कैसे हुए, इसका हिसाब किताब चाहिए सर जी। तो अगर आपको इसका हिसाब किताब चाहिए तो इस क्लास के प्रति आपकी एक नैतिक जिम्मेदारी है। फटाफट इस क्लास के प्रति एक नैतिक जिम्मेदारी है, उसका निर्वहन कीजिए जल्दी से। लाइक कीजिए क्लास को, फटाफट लाइक कीजिए। आज क्लास थोड़ा छोटा रखेंगे बेटा, पड़ोस में शादी है, मैंने बड़ा मुश्किल से उनको बोला, मेरे बच्चों की सैटरडे के दिन क्लास नहीं हुई थी, उन्होंने सब अपने डीजे वीजे सेट किए हुए हैं। ओके, मैं जाके उनसे गुजारिश करके आया हूं कि भाई साहब 45 मिनट से लेके 60 मिनट का समय दे देना, बच्चे बड़े मासूम हैं, उनका एग्जाम नजदीक है, वो मान भी गए। तो इसलिए मैं कोशिश करूंगा। <clears throat> लाइक कर दिया, ठीक है।
तो देखो यार, आप कितने आपके लिए गुजारिश करनी पड़ती है यार हमें, आपकी पढ़ाई काफी इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। तो कहते हैं अभी तक पृथ्वी के पूरे इतिहास के दौरान हमारे पाँच एक्सटिंक्शन हो चुके हैं, पाँच एक्सटिंक्शन हो चुके हैं। आप बोलोगे सर नाम बता दो जरा एक बार। पहला हुआ ऑर्डोविशियन सिलूरियन एक्सटिंक्शन। अब देखो बेटा, जिस बच्चे को ऑर्डोविशियन नहीं पता, सिलूरियन नहीं पता, वो कैसे याद करेगा? इसीलिए तो मैंने आपको कोड बताया था, कॉस डीसीपी टीजेसी पीईओएमपी और पीएच। तो ये देखो ऑर्डोविशियन और सिलूरियन, ये वाला इस, इस काल में फर्स्ट एक्सटिंक्शन हुआ। पहली बार पृथ्वी ने, पहली बार ये फर्स्ट मास एक्सटिंक्शन था। इस टाइम पर पृथ्वी ने पहली बार अपनी, अपने पृथ्वी पर 75% प्रजातियों को खो दिया था। क्यों खोया था जानेंगे उसके बारे में भी। फिर है लेट डेवोनियन एक्सटिंक्शन। यहां पे जब ये समाप्त होने वाला था, डेवोनियन पीरियड समाप्त होने वाला था, इसके लेट डेवोनियन में लेट सेकंड मास एक्सटिंक्शन हुआ। यानी कि ऐसा नहीं है कि पहली बार हम इंसानों की वजह से ही प्रजातियाँ विलुप्त हो रही है। पृथ्वी के इतने लंबे इतिहास में पाँच बार पहले भी ऐसा हो चुका है कि पृथ्वी ने बड़ी संख्या में अपनी प्रजातियों को खोया है। कारण भी जानेंगे, डोंट वरी। थर्ड हुआ पर्मियन ट्रियासिक एक्सटिंक्शन। ये देखो, ये वाला पर्मियन और ये वाला ट्रियासिक, इसमें आपका थर्ड मास एक्सटिंक्शन हुआ। फिर हुआ ट्रियासिक जुरासिक, जिसमें आपके ट्रियासिक जुरासिक, ये लो यहां पे। अब आप समझ रहे हो बेटा ये इतना बड़ा एक्सटिंक्शन क्यों हो रहा है, back to back back to back क्यों हो रहा है? उसके पीछे का कारण है आज हम जितने स्टेबल क्लाइमेटिक कंडीशंस में थे, पृथ्वी को उस मतलब यहाँ पे तेजी से चीजें बदल रही थी, वॉल्केनिक इरप्शंस भी हो रहे हैं, उल्कापात भी हुए पृथ्वी के ऊपर, और भी बहुत सारे कारण हैं। तो ये यहाँ पे फोर्थ एक्सटिंक्शन हुआ। फिर हुआ क्रिटेशियस पैलियोजीन, ये लो क्रिटेशियस पैलियोजीन एक्सटिंक्शन। और अब चल रहा है छठा, छठा, यस, जिस दौर में हम चल रहे हैं, हम, हम सोच रहे हैं ना यहाँ पे कैसे, कैसे हुआ होगा ये सब कुछ, जैसे आज हम कर रहे हैं ना, पहले भी कुछ ना कुछ वैसे ही हुआ है। अभी चल रहा है सिक्स्थ मार्क मास एक्सटिंक्शन, छठा ऑन गोइंग है। यस, अभी प्रजातियाँ विलुप्त हो रही है। ओके, इसको हम बोलते हैं एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन, मानव द्वारा होने वाला एक्सटिंक्शन।
ओके, तो देखते हैं, देखते हैं कैसे कैसे हुआ, कब होगा बेटा। पहली बात, कब बोलेंगे मास एक्सटिंक्शन? जब 75% प्रजातियों को अर्थ विलुप्त, यानी कि वो विलुप्त हो जाएगी। तो फर्स्ट हुआ था हमारा ऑर्डिविशियन, 85% के आसपास हमारी प्रजातियाँ समाप्त हो गई थी उस टाइम पे। कारण क्या था? रैपिड ग्लोबल कूलिंग। उस टाइम पे ग्लोबल कूलिंग थी, आज ग्लोबल वार्मिंग है, उस टाइम पे ग्लोबल कूलिंग थी। और फॉलिंग सी लेवल, तो जैसे ही सी लेवल नीचे की ओर गया, पूरा जो कोस्टल, शुरुआत में मैंने बोला था शुरुआत में जो लाइफ थी समुद्र में थी, तो कोस्टल एरिया पूरा डिस्ट्रॉय हो गया और बहुत ज्यादा ठंड से इफेक्ट हुआ था। तो यहां पे 85% प्रजातियों को पृथ्वी ने लूज किया। सेकंड जो हुआ उसमें 70% के आसपास आपका, आ, डेथ रेट था। कारण क्या था? एस्टेरॉइड आके टकराया और जो ये रैपिड कूलिंग वाला फेज था वो इधर भी चल रहा था। थर्ड, ये देखो, ये सबसे बड़ा है ना, सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा वृहद, ये मैं बोलूँगा सबसे बड़ा, लार्जेस्ट, अभी तक का पृथ्वी का सबसे बड़ा ये एक्सटिंक्शन का दौर था, जो थर्ड मास एक्सटिंक्शन था। This is first, this is second, ए, लिख देते हैं, अरे भाई रुको, ये देखो, this is first, this is second, this is third, this is fourth और फिफ्थ, छठा अभी चल रहा है। अब हम थर्ड की बात करते हैं। हमने थर्ड को बोला ये लार्जेस्ट था, पृथ्वी पर सबसे बड़ा मास एक्सटिंक्शन थर्ड वाला मास एक्सटिंक्शन था, लगभग 25 करोड़ साल पहले हुआ। कारण क्या था? वॉल्केनिक एक्टिविटी बेटा यहां पे काफी ज्यादा बढ़ गई थी, पृथ्वी पर ज्वालामुखी विस्फोट, yes, increase in methane and CO2 का लेवल पृथ्वी के ऊपर बढ़ा था इस दौर में, तो जिसके चलते जलवायु ज्यादा कारगर नहीं थी रहने के, और रैपिड ग्लोबल वार्मिंग, ये देख लो, इस टाइम पे भी आज से, आज से 25 करोड़ साल पहले भी ग्लोबल वार्मिंग के फेज से अर्थ गुजरी है, ये देखो, ठीक है। तो इस टाइम पे वॉल्केनिक एक्टिविटी हुई, CO2 मीथेन का लेवल बढ़ा, रैपिड ग्लोबल वार्मिंग हुई, तो ऑक्सीजन क्या हो गई, रिमूव हो गई समुद्र से, ऑक्सीजन का लेवल वहाँ डिक्रीज हुआ, और जो पृथ्वी पर जो स्थलीय भाग है वहाँ पर मरुस्थलीकरण हुआ। तो जब हम बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, रोक लो, रोक लो, मान जाओ, नहीं मानेंगे, एक्सटिंक्शन होगा।
हम सबसे ज्यादा बौद्धिक प्राणी हैं पृथ्वी के। हम चाहे तो चीजें देखो, प्राकृतिक चीजें बेटा जो होगी एक टाइम पे वो हो, होके ही रहेगी, लेकिन हम उसको प्रोलॉन्ग, मतलब उसको जितना ज्यादा दूर धकेल सकते हैं टेक्नोलॉजी से, ज्ञान से, ज्यादा सेंसिटिविटी अगर लेके आए एनवायरमेंट के प्रति, तो ऐसा संभव है। और नहीं मानेंगे तो हमसे पहले भी कितने आए और कितने गए, हमारे बाद भी बहुत आएंगे और बहुत जाएंगे। फिर आया ट्रियासिक फोर्थ मास एक्सटिंक्शन। यहां पे बेटा ये 20 करोड़ साल पहले आया। कारण क्या था? अभी भी बेटा देखो कितने करोड़, देखो आपको क्या लगता है पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में, हमारे एनवायरनमेंट में जो चेंजेस आते हैं इमीडिएटली आप उसको एक बार अगर आपने वो चेन रिएक्शन शुरू करा दी ना, फिर आप और हम कितना ही कोशिश कर ले, दुनिया का पूरा मानव समुदाय एक साथ हो जाएगा, तब भी उस नेचुरल जो चेन रिएक्शन शुरू होगी हमारे एनवायरनमेंट में और इकोलॉजी में, उसको नहीं रोक पाएंगे। तो ये देखो अभी भी यहां पे मीथेन का और CO2 का क्या था, लेवल बढ़ा हुआ था। ओके, उसके बाद ग्लोबल वार्मिंग, ये लो यहां पे भी ग्लोबल वार्मिंग का ये लाइकली कॉज है कि किस वजह से ऐसा हुआ होगा। फिर फिफ्थ आया 80% हमारी प्रजातियां लगभग 6.5 करोड़ साल पहले की बात है। ऐसा क्यों हुआ था? एक एस्टेरॉइड आके टकराया था, एस्टेरॉइड इंपैक्ट बोल रहे हैं। इसका कारण क्या रहा होगा? वॉल्केनिक एक्टिविटी और सी लेवल फॉलिंग, इसके चलते ये हमारा फिफ्थ वाला मास एक्सटिंक्शन था। सबसे बड़ा एक्सटिंक्शन वाला कौन सा था? थर्ड, थर्ड मास एक्सटिंक्शन सबसे बड़ा था। देखो ना बेटा कितनी प्रजातियां विलुप्त हो गई, 95% डेथ रेट देखो यहां पे। थर्ड वाला, इसको स्क्रीनशॉट खींचो, लिखना हो लिख लेना, इंपॉर्टेंट है। बाकी एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी में इसको हर, मतलब आज मैं आपको इस, इस सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूं, इसके अंदर एक एक एक्टिविटी बहुत क्या थी वो डिटेल में समझाऊंगा, इसके अंदर क्या हुआ वो भी डिटेल में समझाऊंगा, इसके अंदर क्या हुआ, क्या क्या हो रहा था बहुत डिटेल में समझाऊंगा एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी में। यहां पे भी जो हो रहा है बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे इसमें। और तो बिग फाइव मास एक्सटिंक्शन है, late Ordovician, Devonian, Permian, Jurassic, Cretaceous. Okay.
चलो, तो फिफ्थ हुआ ये 85 ऑलमोस्ट। ये फिगर, इस फिगर पे मत जाना बेटा, है ना, थोड़ा कम ज्यादा, बस ये याद रखना सबसे बड़ा लार्जेस्ट यही था, लार्जेस्ट वाला यही था, लार्जेस्ट वाला यही था, थर्ड वाला, थर्ड वाला लार्जेस्ट था। अब, अब सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन क्या है, छठे वाला क्या है, छठे वाला क्या है, छठे वाले को समझने की कोशिश करते हैं। छठे वाले को देखो, इसको हमने एंथ्रोपोसीन एक्सटिंक्शन बोला है ना, मानव आ गया बेटा, इसको मानव का रोल है, एंथ्रोपोसीन मानव जनित है। तो जितने भी रिसर्चर्स है वो कहते हैं सबसे गंभीर पर्यावरणीय समस्या है आज के युग की, क्योंकि इससे बहुत बड़ी संख्या में प्रजातियों का स्थायी विनाश होगा। ये देख लो, स्थायी विनाश होगा एक बड़ी संख्या में, सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन। तो बहुत सारे बच्चों के मन में आया होगा सर इसको हमने मानव ऐसा क्या कर रहा है, तो सब कुछ आपकी और हमारी आंखों के सामने ही हो रहा है बेटा। जो भी हो रहा है, जो भी चल रहा है, आपकी और हमारी नजरों के सामने हो रहा है। क्या नहीं कर रहे हम? हम ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन कर रहे हैं, कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? पृथ्वी का ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, हो रहा है या नहीं? उसके बाद ओजोन लेयर डिप्लीशन आज के टाइम पे ही हो रहा है। इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, एग्रीकल्चर के लिए आपको जमीन चाहिए तो आपने जंगलों को काटना शुरू कर दिया। और इस अर्थ की बेटा जो रिसोर्सेज है, हमारे टेरेस्ट्रियल रिसोर्सेज है, उनकी एक लिमिटेड कैपेसिटी है, वो एक सीमित सीमित संख्या को ही सरवाइव करा सकते हैं, सीमित संख्या को, समझे? हम इंसान चटोरे भी बहुत है, चटोरे है ना, ये बेचारे बहुत सारे जो हर्बीवोरस है वो तो पेड़ पत्तियां खा के ही काम चला लेते हैं, हमें तो दस नई नई तरीके के आइटम चाहिएंगे, है ना, मसाले चाहिएंगे, असली मसाले सच सच, ठीक। तो हमारा कंजप्शन भी डिफरेंट टाइप का है। पीडीएफ मिलेगा। तो मनुष्य क्यों जिम्मेदार है? आपके मन में प्रश्न आया होगा मनुष्य ही क्यों जिम्मेदार है? तो कहते हैं पृथ्वी के ऊपर बहुत सारी प्रजातियों के लिए शोधकर्ताओं का मानना है कि सबसे बड़ा खतरा मानव ही है। तो कई जीवित जीवों के लिए मानवता एक अभूतपूर्व खतरा है। किसी ने सोचा नहीं था कि पिछले 10-11 हजार सालों में हम ऐसा कर देंगे कि हम इंसान बाकी सभी प्रजातियों के लिए बड़ा खतरा है।
फिर मूवीज बनेगी आने वाले 10 सालों में, 15 सालों में आपको मूवीज, मैं बता रहा हूं कैसी मूवीज बनने वाली है, एनिमेशन की होगी, उसमें आप ये दिखाया जाएगा कि जो ये बाकी सारे जीव है और जो ह्यूमन है वो कैसे कैसे ह्यूमन उनके लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। वो शेर खान मीटिंग कर रहा होगा, हम है ना, हम जानवरों को इन इंसानों से खतरा है, क्या करें, इंसानों के पास हथियार है। बेटा जो अवतार मूवी में दिखाया है ना, जबरदस्त दिखाया है, जबरदस्त। तो मानव एक अभूतपूर्व खतरा है पृथ्वी के ऊपर जीवों के लिए। और कहते हैं सबसे बड़ा कारण क्या है? मानव की बढ़ती हुई संख्या, मनुष्य की बढ़ती हुई संख्या। और कहते हैं प्रजातियों का विनाश कब से होना शुरू हुआ? कब से होना शुरू हुआ? आप और हम, हमारे लिए बड़ा वो, हम इंसानों के लिए, हमारी जो जनरेशन है मानव मानव प्रजाति के लिए बड़ा अचीवमेंट है कि हमने कृषि करना शुरू कर लिया, हमने आग का आविष्कार किया, हमने पहिए का आविष्कार किया, हमने लोहे की खोज की, हमने जुताई करना शुरू किया, हमने एग्रीकल्चर को करना शुरू किया और हमने एक इतनी बड़ी पॉपुलेशन दे दी इस अर्थ को जो अनप्रेसिडेंटेड, मतलब सोची नहीं थी। ये हमारे लिए अचीवमेंट है, लेकिन ये डेवलपमेंट के लिए कीमत किसने चुकाई है? बाकी सारे जीवों ने। तो वही के ये शोधकर्ता क्या करे, प्रजातियों का नुकसान तब से हो रहा है जब से मानव के पूर्वजों ने 11,000 साल पहले कृषि विकसित की थी, और तब आबादी लगभग थी 1 मिलियन, 10 लाख की आबादी थी। और अभी तो ये वाला फिगर भी चेंज हो गया, आपको पता है, this figure now has been changed, ये ये चेंज हो गया, 800 करोड़ है ना यहां से। अब बेटा लैंड तो लिमिटेड है, जिस हिसाब से हमारी पॉपुलेशन ग्रो हो रही है उस हिसाब से हमारे रिसोर्सेज नहीं बढ़ रहे। तो हम पिछले 10 से 11 हजार सालों में हम 10 लाख थे बेटा, अब हमारा फिगर देखो, ये अपडेटेड कर लेना, इसको अपडेट कर लेना है ना, इसको अपडेट कर लेना बेटा, अब आपके पास नया आंकड़ा है। तो इसलिए मनुष्य सबसे बड़ा खतरा है पृथ्वी पर जीवों के लिए। और मैं कह रहा हूं मनुष्य खुद जिस तरह की एक्टिविटी हम कर रहे हैं, खुद अपने अस्तित्व के लिए खतरा है मनुष्य।
भाई आपने शेर को देखा है क्या? शेर कार चला रहा है, उस शेर को आज एक कार चाहिए, कल को दूसरी कार चाहिए, आज 2 लाख वाली कार, कल को 10 लाख वाली कार, परसों को 10 करोड़ वाली कार। उस शेर को अपना प्राइवेट जेट चाहिए। हम जा रहे हैं अफ्रीका में छुट्टी मना के आ रहे हैं ना, वो तो प्रकृति के साथ बिल्कुल एडजस्टेड फॉर्म में अडेप्टेड है। तो ये समस्या है। This is sixth mass extinction, very important for UPSC prelims 2023 के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो जैसा कि मैंने आपको बच्चों कहा था कि आज वाला session थोड़ा छोटा करेंगे, तो पड़ोसी के घर में इवेंट है, उनको भी हर किसी का हमारा पढ़ने का हक बनता है, तो उनका सेलिब्रेशन का भी हक बनता है। और किसी की शादी जीवन में है ना, आप जानते हो कितना एक अभूतपूर्व पल होता है। यहाँ हमने अभूतपूर्व खतरा भी पढ़ा है जीवों के लिए। बाकी तो आज का session यही एंड करते हैं, बाकी हम कल करेंगे इससे आगे की कहानी। तो फर्स्ट नवंबर से ये मेरा कंप्लीट हो चुका है बेटा, इंटरनल सिक्योरिटी पे ये मेरा कोर्स कंप्लीट है। आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन कर सकते हैं और इस कोर्स को देख सकते हैं। इसके साथ साथ याद रखना कि अभी 30 नवंबर तक जबरदस्त ऑफर चल रहा है। मेरा रेफरल कोड नवीन वन लगा के आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Environment and Ecology का कोर्स आप मेरी अनअकैडमी की प्रोफाइल पे जाके देखिए, वो प्रॉपर शेड्यूल मिल जाएगा। सोलह दिसंबर, सोलह दिसंबर से अनअकैडमी प्लस पर मेरा Environment and Ecology का कोर्स आ रहा है। एक जबरदस्त कोर्स रहने वाला है। कुछ नए चैप्टर्स भी ऐड किए हैं मैंने इसमें, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और जिन भी बच्चों को पीडीएफ चाहिए क्लास का, टेलीग्राम चैनल है मेरा अनअकैडमी अंडरस्कोर Naveen Tanwar. और Geography ऑप्शनल दो ये चल रहा है, पेपर टू चल रहा है और जबरदस्त है ये बेटा, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। 2023 वाले, चाहे 24 वाले हो चाहे 25 वाले, कोई भी बच्चा हो इन तीनों सालों में से Geography ऑप्शनल जिसका है, आप आइए ज्वाइन कीजिए। और यकीन मानिए जैसा कंटेंट, जैसा कंटेंट आपको मेरी क्लास में मिलने वाला है, आपको ऑप्शनल के अंदर उतना detailed to the point syllabus coverage वाला कंटेंट नहीं मिलने वाला हिंदी माध्यम में, इस बात को ध्यान रखना। तो आपको करना क्या है, नवीन वन रेफरल कोड को इस्तेमाल करना है। ये कोड लगाना जरूरी है बेटा, इससे डिस्काउंट तो मिलेगा ही। सबसे बड़ी बात, डिस्काउंट तो चलो वो फायदा है। ये लंबी जर्नी है, आपको पता है, एक, एक डिफरेंट स्ट्रेटजी, डिफरेंट अप्रोच, एक एक्सपीरियंस पर्सन का होना आपके साथ जरूरी है। तो अगर आप ये रेफरल कोड लगाते हैं तब मैं आपके साथ आके खड़ा हो जाऊंगा, आपकी upsc की जर्नी का जो रथ है उसका सारथी मैं बन जाऊंगा। और ये सारी चीजें देख लीजिए अनअकैडमी स्पेशल क्लास पे, art of answer writing, essay writing, English compulsory, ये फ्री कोर्सेज है, देख सकते हैं। Geography optional, ethics, internal security और Environment, ये मेरे प्लस कोर्स है, अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेके आप देख सकते हैं। और रेफरल कोड का बस ध्यान रखना, पर्टिकुलर वो बच्चे जो ईएमआई पे सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, लोन पे सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, आपको लोन टीम को साफ साफ बोल देना है कि नवीन वन रेफरल कोड ही लगाना है। ये आपकी जिम्मेदारी है, गलत कोड लड़े लगेगा उसका भाई मेरे पास कोई इलाज नहीं है। उसके बाद आपदा प्रबंधन, निबंध लेखन, नैतिकता की अदालत, ये फ्री कोर्सेज है अनअकैडमी ऐप पर आप देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और ये 27 नवंबर को स्कॉलरशिप टेस्ट ये हुआ था, आई आई होप कि आप लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया होगा। फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप थी इसमें। रेफरल कोड जब भी आप कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करें, मेरे रेफरल कोड नवीन वन को अप्लाई कर सकते हैं। द लास्ट माइल है, ये इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है उन बच्चों के लिए जिन्होंने 2022 का मेंस लिखा है। अभी रिजल्ट आ जाएगा बहुत जल्दी। तो की पॉइंट क्या है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है पहली बात तो। Pre def def analysis online classes है आपके करंट अफेयर स्टेट वाइज जो आपका जीएस बनता है उसकी mock interview, performance evaluation, interaction होगा आपके प्रीवियस टॉपर्स से, प्रीवियस ईयर के टॉपर्स से, सर्विंग ब्यूरोक्रेट से, हाई क्वालिटी वीडियो होगी आपको इंटरव्यू के बाद मिल जाएगी वो ब्यूरोक्रेट्स, टॉप एडुकेटर्स, प्रोफेसर्स, ये पैनलिस्ट है। कंपीट है, इसमें पार्टिसिपेट करके आप एक्साइटिंग गिफ्ट्स और रिवार्ड्स जीत सकते हैं। उसके साथ ही साथ ये ये डाउट एंड सॉल्यूशन सेक्शन है अनअकैडमी ऐप पर, आप इसका फायदा जरूर उठाइए। आपको जो भी डाउट है आप इधर आके अपने डाउट को रिजॉल्व कर सकते हैं। मेंस एग्जाम पीवाईक्यू एक्सप्लेन किए गए हैं शॉर्ट वीडियोस में, practice self evaluate answer writing है, इजी टू एक्सेस है, ऐप से वेबसाइट से कहीं से भी देख सकते हैं। तो 2018 से 21 तक के सारे जो आपके मेंस के जीएस के पीवाईक्यूज है आप उनको जाके देख सकते हैं। तो आपके लिए यार अनअकैडमी अनडाउटेडली बहुत जबरदस्त काम कर रहा है, आप इसको सिर्फ बेनिफिट लीजिए। और आज का session यही समाप्त करते हैं, कल दोपहर दो बजे मिलेंगे। तब तक क्लास को अच्छे से नोट कर लेना, अपना नोट्स बना लेना। Bye bye, take care.